हाल ही में उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और जम्मू कश्मीर के 17 से अधिक उत्पादों के लिए GI Tag प्राप्त हुआ है। मैं दीक्षा, स्वागत है आपका डेली करंट बूस्टर में, जिसमें आज हम जानेंगे हाल ही में मिले हुए GI Tag के बारे में। उड़ीसा की लॉन्जिया पेंटिंग से लेकर अरुणाचल प्रदेश की बांचो वुडन क्राफ्ट से लेकर पश्चिम बंगाल की काई चटनी तक चार राज्यों के 17 उत्पादों के चयन ने प्रतिष्ठित भौगोलिक संकेतक टैग हासिल किया है। पारंपरिक लॉन्जिया सोरा पेंटिंग, उत्कृष्ट कढ़ाई वाली डोंगरिया कोंद शॉल, उड़ीसा का स्वादिष्ट खजूरी गुड़ा और अरुणाचल प्रदेश के हस्तनिर्मित कालीन और बांचो लकड़ी के शिल्प उन 17 उत्पादों में से थे जिन्होंने हाल ही में भौगोलिक संकेतक या GI Tag मिला हुआ है। लॉन्जिया सोरा पेंटिंग दीवार भित्ति कला की एक शैली है। उन चित्रों को एकॉन्स या आइडिटल भी कहा जाता है और जनजाति के लिए उनका महत्वपूर्ण आध्यात्मिक महत्व है। लॉन्जिया सोरा आज एक निर्धन समाज है और अपनी संस्कृति को संरक्षित करने में श्रम करते हैं। आदर्श इसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। चलिए तो जानते हैं पहाड़ी जनजाति डोंगरिया कुंद की पारंपरिक बुना हुआ शॉल अद्वितीय और प्राचीन दोनों है। उनकी संस्कृति, परंपरा, आस्था और विश्वास के साथ उनके जंगलों की जैव विविधता शॉल में प्रतिबिंबित होती है। डोंगरिया की अत्यंत पूजनीय देवी धरणी पेड़ू का हर गांव में एक घर होता है। धरणी पेड़ू निवास में बनाई गई कला और चित्र उनके शॉल से परिलक्षित होते हैं। हालांकि आधुनिक दुनिया का उनके पारंपरिक परिधान पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है, फिर भी डोंगरिया को शॉल जनजाति के लिए लोकप्रिय बनी हुई है। उड़ीसा का खजूरी पेड़ा या खजूरी गुड़ एक प्राकृतिक स्वीटनर है जो नीरा नामक ताड़ के मीठे रस से उत्पन्न होता है। गुड़ उड़ीसा के गजपति, बौद्ध, अंगुल और ढेकनाल जिलों के लांजिया सूरा सहित आदिवासी आबादी द्वारा तैयार किया जाता है। अब जानते हैं अरुणाचल प्रदेश से बांचो लकड़ी का शिल्प लोड डिंग और चांगलोंग जिलों के कुशल बांचों के सामाजिक सांस्कृतिक ताने बानों को गहराई से बुनता है। इस दुर्लभ जातीय कला का अभ्यास इन बाचो जनजातियों द्वारा कई पीढ़ियों से किया जा रहा है। इसका उपयोग अपने ड्राइंग रूम को सजाने के साथ साथ अपने प्यारे दोस्तों को उपहार देने के लिए भी किया जाता है। अतीत में बांचो पाया पांग जो लड़कों के छात्रावास में चौकियों और लॉन्ग ड्रम को सजाने के लिए या ग्राम प्रधान के घर को सजाने के लिए लकड़ी की नक्काशी करते थे। इसके अलावा चेन्नई में भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री ने पश्चिम बंगाल के तीन उत्पादों, बंगाल की तंगेल साड़ी, गारद साड़ी और कोरियन साड़ी को भी टैग दिया है। उड़ीसा के दुग्ध उत्पादन ढेकनाल, मगजी और सिमलीपाल काई चटनी को भी GI Tag मिला हुआ है। काई मयूरभंज और क्योंझर का मूल निवासी है, जो जिलों के हर ब्लॉक क्षेत्रों के जंगलों में बहुतायत में पाई जाता है। इन काई से तैयार की गई काई चटनी स्थानीय जनजातियों के स्वास्थ्य और सुरक्षा उपायों की सुरक्षा का मुख्य स्रोत है। मयूरभंज और क्योंझर जिले की जनजातियां आमतौर पर अपने दैनिक जीवन में विभिन्न खाद्य पदार्थों के उपचार के लिए स्वादिष्ट भोजन और पारंपरिक चिकित्सा के रूप में चटनी का उपयोग करते हैं। नयागढ़, कांतिमुडी, बैंगन।
एक सब्जी की फसल जिसके गूदे पर बहुत सारे कांटेदार कांट, कांटेदार कांटे होते हैं और साथ ही पूरे उड़ीसा के नयागढ़ जिले में उगाए जाने वाले पूरे पौधे को भी टैग मिला है। जिन अन्य उत्पादों को GI Tag दिया गया है वे है पश्चिम बंगाल का कला कलोनूनिया चावल, पश्चिम बंगाल का सुंदरबन शहद, गुजरात की कच्छी खरेक, जम्मू कश्मीर का रामबन अनारदाना, कोरापुट काला जीरा चावल और अरुणाचल प्रदेश आदि के केकर केकरिया अदरक होता है। और भी इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।